आप देख रहे हैं HaryanaNews24, जहां हर खबर मिले सच के साथ।
साथियों, जय जवान जय Kisan. मैं आपका RaviAzad. साथियों, हम अभी हैं Bhiwani जिले की Loharu विधानसभा के गांव खरकड़ी बावनवाड़ी में। तमाम Kisan आप देख, देख सकते हैं मेरे चारों ओर बैठे हैं। साथियों, आपको ध्यान होगा खरीफ 2021 में KrishiMantri JpDalal, जो Loharu विधानसभा से विधायक भी हैं, उन्होंने एक घोषणा की कि पानी की बचत बहुत जरूरी है और फसलों का विविधीकरण करना पड़ेगा। और बाकायदा हरियाणा की सरकार ने एक मुहिम चलाई। KrishiMantri JpDalal ने अलग-अलग कार्यक्रम किए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में और प्रिंट मीडिया में उनके बयान आए कि हम सभी किसानों से निवेदन कर रहे कि वो अब की बार खरीफ फसलों में बाजरे की जगह मूंग की फसल की बिजाई करें। हम उनको प्रति एकड़ हर Kisan को 4000 रुपए हरियाणा सरकार प्रोत्साहन राशि देगी। मैं भाई अशोक जी से निवेदन भी करूंगा कि एक जो है खुद JpDalal जी का जो Facebook पेज है वो बयान आप देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने स्पष्ट कहा कि अब की बार बाजरे की जगह मूंग की फसल की बिजाई करो, प्रोत्साहन राशि प्रति एकड़ 4000 रुपए हरियाणा सरकार देगी। बाकायदा मुहिम चलाई गई सरकार द्वारा, कृषि विभाग के अधिकारियों ने गांवों में जा जाकर के किसानों को प्रोत्साहित किया। किसानों ने KrishiMantri JpDalal की बात पे भरोसा किया और भरोसा करके और बाजरे की जगह मूंग की फसल की बिजाई करी। और जो हम आपको ये कह रहे कि उनकी सोशल मीडिया के ऊपर आप थोड़ा बड़ा करके इसको दिखा सकते हैं कि बाजरा से मूंग व तिलहन पर भी 4000 रुपए प्रति एकड़ प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। ये KrishiMantri JpDalal की स्टेटमेंट है उनके खुद के Facebook पेज के ऊपर, जो हम सबूत के तौर पे दिखा रहे। और तमाम बयान और वीडियो मौजूद हैं, तमाम बयान और वीडियो। साथियों, ये जो इलाका है यहां पर मूंग की फसल की बिजाई बहुत कम होती है, ऐसी आबो हवा और क्लाइमेट और जमीन नहीं है। बाजरे की फसल Kisan यहां लगाते हैं। KrishiMantri की बात पे भरोसा किया, लेकिन मूंग की फसल पूरी तरह से चौपट होगी और ना किसानों को मुआवजा दिया गया और ना जो JpDalal ने घोषणा की थी कि 4000 रुपए प्रति एकड़ प्रोत्साहन राशि मिले, मिलेगी, ना वो किसी को मिली। और खास करके दक्षिण हरियाणा में, दक्षिण हरियाणा में तमाम जो जिले हैं वहां बहुत बड़ी संख्या में लाखों एकड़ में किसानों ने बाजरे की जगह मूंग की बिजाई करी, सरकार पे और KrishiMantri JpDalal की बात पे भरोसा करके, उनकी योजना पे भरोसा करके। लेकिन बड़े शर्म और अफसोस की बात है कि ना तो चार हजार रुपए प्रति एकड़ मिला और ना किसी किसान को मुआवजा मिला। फिर JpDalal की बात हवा हवाई साबित हुई और आज वो बिल के अंदर छुप करके बैठे हैं। हमारा KrishiMantri JpDalal से सीधा सवाल है कि वो चार हजार रुपए प्रति एकड़ किसान को प्रोत्साहन राशि कब देंगे? बर्बाद हुई मूंग की फसल का किसानों को मुआवजा कब मिलेगा? ये बात उनको जनता के सामने आकर के बतानी चाहिए। हम उनके खुद के विधानसभा में बैठे हैं, यहां के किसानों की बात भी आप सुन लें। और हम JpDalal जी को सीधे सीधे कहना चाह रहे कि वो तत्काल प्रभाव से प्रोत्साहन राशि दें सभी किसानों को चार हजार रुपए प्रति एकड़ और खराब मूंग की फसल का मुआवजा दें, अन्यथा हम गांव-गांव में जाएंगे, सभी किसानों को जोड़ेंगे और JpDalal के घर के सामने जाकर के बैठेंगे और चार हजार रुपए प्रति एकड़ प्रोत्साहन राशि और मुआवजे की राशि किसान लेकर के आएगा। पहले से बर्बादी की कगार पे खड़ा किसान JpDalal की घोषणा से और ज्यादा बर्बाद हुआ है। इसलिए हम कह रहे कि ये KrishiMantri कम है और ये कृषि का विनाश करने वाला मंत्री ज्यादा है। बार-बार झूठ बोलना और किसानों को धोखा देना इनकी फितरत है। मेरे साथ रामपाल जी बैठे हैं सिंघानी से, ये बताएंगे कि मूंग की जो बिजाई हुई उसके बाद क्या हालात रहे, प्रोत्साहन राशि मिली या नहीं मिली, मुआवजा मिला या नहीं मिला।
कुछ नहीं मिला जी। फसल बोई थी तीन किला हम खुद ने में और गांव में भी घनी बो रखी थी।
जी।
डॉक्टर भी बुलाए थे, फल नहीं लगा उनका और दस से बारह हजार रुपया उस पर खर्चा भी होया था और एक रुपया दिया नहीं।
जी। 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 यानी कि प्रति एकड़ जो है वो कम से कम दस बारह हजार रुपए का खर्चा है।
दस बारह हजार रुपया खर्चा हो रहा है, ख- खर्चा हो रहा है।
मजदूरी अलग छोड़ दो आप, उसका तो किसान को मिलता ही नहीं, कुछ कुछ नहीं हुआ।
मजदूरी, हाँ मजदूरी का हाँ मिल मिला है कोनी उसका में ना, कुछ एक दाना है कोनी आया ना, कुछ नहीं है, नहीं कुछ नहीं।
प्रोत्साहन राशि मांग रहे उसका कुछ नहीं, मुआवजे का कुछ नहीं। बाकायदा जो है वो मेरी फसल मेरा ब्यौरा पे पंजीकरण भी करवाए गए। ये आप देख सकते हो, ये सोलह छह दो हजार इक्कीस को मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल के ऊपर पंजीकरण भी किया गया है। उसके बावजूद भी ना प्रोत्साहन राशि और ना बर्बाद फसलों का मुआवजा। किसान हताश है, परेशान है, आंदोलन के अलावा कोई रास्ता नहीं है। JpDalal जी को यह कह रहे कि झूठ नहीं बोलने देंगे, छुपने नहीं देंगे, या तो सीधे तरीके से लाइन पे आ जाओ और किसानों से जो वादा किया, योजना चलाई, उस हिसाब से किसानों को चार हजार रुपए प्रति एकड़ दो, अन्यथा आपके घर के आगे डेरा डालेंगे। ये बात आपको बता रहे। प्रदीप जी हैं खरकड़ी से, आप क्या कहेंगे इस पे?
मैं तो ये कहना चाह रहा हूँ, मैं तो पहले भी समझ गया था ये मूंग बिजाई किस लिए करवाई गई थी कि किसान बाजरा की बिजाई न करे। सरकार मंडियां बंद करना चाहती थी, बाजरे की खरीद नहीं करना चाहती थी, इसलिए इन्होंने ये ढोंग रचा था, किसान को बरगलाया था, धोखे में रखा। और किसान अब भी इनकी बातों के ऊपर यकीन ना करके ये जो भी बोलते हैं तो उसको समझना चाहिए इनकी क्या किसान को बर्बाद करने की क्या नीति और क्या योजना है। ये झूठ मंत्री हमेशा झूठ बोलता है, कहीं कुछ बोलता है, कहीं कुछ बोलता है। अभी अरे हमें तो पहले से ही पता था, हम तो कभी भी इनके नज़दीक ही नहीं गए।
अब पता चल गया तो फिर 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 वही तो कह रहे हैं हम आपको, क्योंकि अभी साथियों इन्होंने भावांतर योजना चलाई, बाजरे का प्रति क्विंटल छह सौ रुपए देंगे, वो भी एक घोटाला हो गया। अगर उसकी जांच हो जाए तो वो भी बहुत बड़ा घोटाला है जो इन्होंने बजट आवंटित किया था, वो भी किसानों को नहीं मिला। अभी एक किसान हैं सज्जन जी खरकड़ी बावन वाली से, आप क्या कहेंगे, मूंग की बिजाई करी, कितने मूंग निकले, प्रोत्साहन राशि मिली कि नहीं मिली, किसके कहने पे किए, किसके कहने पर बिजाई की आपने?
ये KrishiMantri JpDalal के कहने से हमें पाँच एकड़ में मूंग की बिजाई की और मूंग नहीं बने। खड़ी फसल पर हमने ट्रैक्टर चला चलाना पड़ा। प्रति एकड़ दस हज़ार रुपये का खर्चा हुआ, हम बर्बाद हो गए।
बर्बाद तो पहले थे ही, अब तो और ज्यादा बर्बाद हो गए।
अब अब ज़्यादा बर्बाद हो गए।
तो साथियों मैं फिर आपको ये बात कह रहा, प्रधान जी आप क्या कहेंगे,
भाई मूंग JpDalal ने कह कि ढक्कन मूंग बुआया था, दाना टाइम मारा हो कौन दस हजार रुपया खर्चो आए थो, हमने ठंडी मिली कोनी।
अठन्नी कौन मिली?
हाँ।
तो फिर हम ये बात कह रहे साथियों, इस वीडियो को शेयर करें, हरियाणा सरकार की किसान विरोधी नीतियों की पोल खोलें और JpDalal जी प्रोत्साहन राशि और मुआवजा, ये तो खुद आपके विधानसभा का के हालात हैं, बाकी जगहों के क्या हालात होंगे इसके ऊपर आंदोलन करेंगे, JpDalal के घर के आगे जाकर के बैठेंगे। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।
आप देख रहे हैं HaryanaNews24, जहां हर खबर मिले सच के साथ।